बॉलिवुड आक्ट्रिस और आइटम गर्ल राखी सावंद अपनी अदाकारी से ज्यादा अपनी बयानबाजी के चलते चर्चा में रहती है कुछ समय पहले राखी ने भगवान वालमी की और उनको मानने वालों के खिलाफ अपमान जनक बयानबाजी की थी अब इस मामले में राखी सावंद की गिरफतारी भी हो सकती है इस से पहले भी सलमान खान, करन जोहर और कई सम्वेदन शील मुद्दों पर राखी अपने बयानों से चर्चा में आ गई थी गौर तलब है कि बार बार समन भेजने के बाद भी राखी अदालत में पेश नहीं हुई इस मामले में सुनवाई के दौरान सबूतों के आधार पर अदालत ने आरोपी राखी सावंद को पेश होने का हुक्म सुनाया था पिछली सुनवाई पर 9 मार्च को अदालत ने राखी का गिरिफतारी वारंट जारी करते हुए पुलिस को आरोपी को पकड़ कर अदालत में लाने के आदेश दिये थे इस आदेश का पालन करते हुए थाना पुलिस ने एक टीम को मुंबई रवाना किया है अभी हाल ही में राखी का ड्रेसिंग रूम विडियो काफी वाइरल हुआ था लेकिन राखी ने इन सब बातों से इंकार किया है राखी ने इसे गलत बताते हुए कहा है कि इस विडियो में उनका कोई डिप्लिकेट है खेर अभी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चेटपेटी नियूस देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालिदार खबरों के साथ बाई बाई